Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं आदित्य L1 mission के बारे में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO ने आंध्र प्रदेश के हरिकोटा से अपना पहला सौर मिशन आदित्य L1 सफलतापूर्वक लॉन्च कर दिया है। तो चलिए अब विस्तार से बात करते हैं। Aditya L1 mission Chandrayaan3 mission के समान दृष्टिकोण अपनाएगा और यह सबसे पहले पृथ्वी की कक्षा में प्रवेश करेगा और वहां से यह तेजी से आगे बढ़ेगा। यह तब तक आगे बढ़ता जाएगा जब तक कि यह अंततः पृथ्वी और सूर्य के पहले लैग्रेंज बिंदु के आसपास अपनी अंतिम प्रभामंडल कक्षा के पथ पर नहीं आ जाता। आदित्य L1 को सूर्य परिमंडल के दूरस्थ अवलोकन और पृथ्वी से लगभग 15 लाख किलोमीटर दूर L1 यानी कि सूर्य पृथ्वी लैग्रेंजियन बिंदु पर सौर हवा का वास्तविक अवलोकन करने के लिए डिजाइन किया गया है। L1 पृथ्वी की कक्षा से बाहर जाने वाला ISRO का पांचवा मिशन है। अभी हाल ही में भारत ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग की थी। अब हम बात करेंगे आदित्य एल मिशन और L1 से इसके संबंध के बारे में। आदित्य L1 सूर्य का अध्ययन करने वाला पहला अंतरिक्ष आधारित भारतीय मिशन है। अंतरिक्ष यान को सूर्य पृथ्वी के लैग्रेंज बिंदु यानी कि L1 के चारों ओर एक प्रभामंडल कक्षा में रखा जाएगा जो पृथ्वी से लगभग 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर है। L1 बिंदु के चारों ओर प्रभामंडल कक्षा में रखे गए उपग्रह को बिना किसी ग्रहण के अर्थात सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के सूर्य को लगातार देखने का प्रमुख लाभ मिलेगा। इससे वास्तविक समय में सौर गतिविधियों और अंतरिक्ष मौसम पर इसके प्रभाव को देखने का अधिक लाभ भी मिलेगा। अंतरिक्ष यान विद्युत चुंबकीय कण और चुंबकीय क्षेत्र डिटेक्टरों का उपयोग करके प्रकाश मंडल, क्रोमोस्फीयर और सूर्य की सबसे बाहरी परतों यानी कि कोरोना का निरीक्षण करने के लिए 7 पेलोड अपने साथ लेकर गया है। विशेष सुविधाजनक बिंदु L1 का उपयोग करते हुए 4 पेलोड सीधे सूर्य को देखेंगे और शेष 3 पेलोड लैग्रेंज बिंदु L1 पर कणों और क्षेत्रों का इन सीटू अध्ययन करेंगे। इस प्रकार अंतर्ग्रहित माध्यम से सौर गतिकी के प्रसार प्रभाव का महत्वपूर्ण वैज्ञानिक अध्ययन ये प्रदान करेगा। अब हम बात करेंगे कि इस मिशन के उद्देश्य क्या हैं। सूर्य के ऊपरी वायुमंडलीय यानी कि क्रोमोस्फीयर और कोरोना गतिशीलता का अध्ययन करना, क्रोमोस्फेरिक और कोरोनल हीटिंग का अध्ययन, आंशिक रूप से आयनिक प्लाज्मा की भौतिकी, कोरोनल द्रव्यमान इंजेक्शन की शुरुआत और फ्लेयर्स का अध्ययन। इसके अतिरिक्त सूर्य से कण गतिकी के अध्ययन के लिए डेटा प्रदान करने वाले इन सीटू कण और प्लाज्मा वातावरण का निरीक्षण, सौर कोरोना का भौतिकी और इसका तापन तंत्र का अध्ययन, कोरोनल और कोरोनल लूप प्लाज्मा का निदान, तापन वेग और घनत्व इत्यादि का अध्ययन, सीएमई का विकास, गतिशीलता और उत्पत्ति के बारे में जानकारी, कई परतों अर्थात क्रोमोस्फीयर्स, बेस और विस्तारित कोरोना पर होने वाली प्रक्रियाओं के अनुक्रम की पहचान करना जो अंततः सौर विस्फोट की घटनाओं की ओर ले जाती हैं। इसके अतिरिक्त सौर कोरोना में चुंबकीय क्षेत्र, टोपोलॉजी और चुंबकीय क्षेत्र के माप का अध्ययन, अंतरिक्ष मौसम के लिए चालक अर्थात सौर हवा की उत्पत्ति, संरचना और गतिशीलता का अध्ययन, ये सारे उद्देश्य हैं आदित्य L1 mission के। अब हम बात करेंगे भारत के अतिरिक्त ऐसे कौन-कौन से देश हैं जिन्होंने सूर्य पर अपने मिशन भेजे हैं। सबसे पहले संयुक्त राज्य अमेरिका। अमेरिकी अंतरिक्ष agency National Aeronautical and Space Administration ने अर्थात नासा ने अगस्त 2018 में पार्कर सोलर प्रोब लॉन्च किया था। यह सूर्य के ऊपरी वातावरण कोरोना से वहां की कणों और चुंबकीय क्षेत्रों का अध्ययन कर रहा है। नासा की आधिकारिक वेबसाइट के अनुसार यह पहली बार था जब कोई स्पेसक्राफ्ट सूर्य के इतना करीब गया था। फरवरी 2020 में नासा ने यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के साथ हाथ मिलाया और डेटा एकत्र करने के लिए सोलर ऑर्बिटर लॉन्च किया ताकि यह पता लगाया जा सके कि सूर्य ने पूरे सौरमंडल में लगातार बदलते अंतरिक्ष वातावरण को कैसे बनाया और नियंत्रित किया। नासा ने अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे में advanced composition explorer mission launch किया था। अक्टूबर 2006 में सौर स्थलीय रिलेशन ऑब्जर्वेटरी प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। यही नहीं, नासा ने 2010 में सोलर डायनेमिक्स ऑब्जर्वेटरी और जून 2013 में interface region imaging spectrograph launch किया। इसके अलावा दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे में नासा, यूरोपीय एजेंसी और जाक्सा अर्थात जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी ने संयुक्त रूप से solar and heliospheric observatory launch किया था। यूरोपीय एजेंसी भी सौर मिशन के लिए अपने स्पेसक्राफ्ट भेज चुकी है। अक्टूबर 1990 में यूरोपीय एजेंसी ने सूर्य के ध्रुवों के ऊपर और नीचे वातावरण का अध्ययन करने के लिए यूलिसिस लॉन्च किया था। यूरोपीय एजेंसी ने अक्टूबर 2001 में नासा और जाक्सा के सहयोग से प्रोब टू मिशन लॉन्च किया था। इसके अलावा यूरोपीय एजेंसी के आगामी सौर मिशनों में 2024 में प्रोब थ्री और 2025 में स्माइल मिशन लॉन्च किया जाएगा। जापान की अंतरिक्ष एजेंसी जाक्सा ने 1981 में अपना पहला सौर अवलोकन उपग्रह हिनोटोरी लॉन्च किया था। इसका उद्देश्य हार्ड एक्सरे का उपयोग करके सौर ज्वालाओं का अध्ययन करना था। वर्ष 2006 में हिनोट लॉन्च किया गया था, जो योहोको का उत्तराधिकारी था।
जापान ने इसे अमेरिका और ब्रिटेन के सहयोग से लॉन्च किया था। इसके अतिरिक्त चीन ने 8 अक्टूबर 2022 को एडवांस्ड बेस्ड सोलर ऑब्जर्वेटरी को राष्ट्रीय अंतरिक्ष विज्ञान केंद्र चीनी विज्ञान अकादमी से लॉन्च किया था। अब भारत का आदित्य L1 लांच किया गया है और भारत को ये उम्मीद है कि आदित्य L1 पेलोड के soot coronal heating, coronal mass ejection, pre flare और फ्लेयर गतिविधियों और उनकी विशेषताओं, इसके अलावा अंतरिक्ष मौसम की गतिशीलता, कण क्षेत्रों के प्रसार आदि की समस्याओं को समझने के लिए सबसे महत्वपूर्ण जानकारियां प्रदान करेगा। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.